दोस्तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेर करें दोस्तो आपकी प्यार और शर्पूर्ट की हमें बहुत ही ज़रूर थे हेलो नमस्कार दोस्तो स्वागाथ थे आपका जियो खिर उग found सबी बड़ी खबरे मुखिस समझा टूडे ब्रेकिंग नीज के रूपे तो दोस्तो यदि आप चैनल पर नहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दे ताकि जो भी बिडूटल आप तक पहुंची रहे तो दोस्तो शुरू करते हैं आज की सबसी बड़ी खबर के रूप में है तो दोस्तो आज की सबसे बड़ी खबर है दोस्तो बिडू को एक लाइक जरू कर दोस्तो बड़ाओ पर हैं दोस्तो Research पर दोरान निताओं के जुबानी फिसलने का लंबा इतिहास रहा है। इस तरीके के लोक्स बाचुनाओं में ना सिर्फ कई नेताओं की जुबान फिसली बलकि उन्होंने राजनीती के अस्तर को नीजी जिन्दगी से तांक जाक करने वाले ऐसे बोल बोले जो ना सिर्फ हमले हुए हैं। चुनाओं पर चार के दोरान औरंजेब दुरियोधन की भी इंट्री हो गई है। जैसे जैसे लोक्स बाचुनाओं के चार चरन बढ़ते गएं। विवदास्पत बयानों से जड़ी भी लगने लगी है। एक दूसरे को मात देते होड में पुराने मुद पर देखने को मिला जहां बंगाल की खाड़ी से निकला सियासी तुफान बवंडर में तपदील होकर के कुलकत्ता से लेकर के दिली तक सियासत की बुनियादी हिला डाली। कुलकत्ता में अमिच्चा के रोडसों में भड़की हिंसा से ममता और मोदी के बीच जंग की पीच बताने के साथ लोटे तो साधवी प्रग्या ठाकूर ने गांधी के हत्यारे को दिशभक्त बता डाला। पर लोगों को उनकी सारवजनिक रूप से देखने वाली जानकारी को आसानी से बेवस्यत करने के लिए फेस्बुक अपना व्यू एज पब्लिक फीचर दोबारा ला रहा है। पर लोगों को फेस्बुक पर उनकी प्रोफाइल दूसरे दोस्त को दिखाने के लिए सिर्फ दू चरण में बेवस्यत करना आसान कर रहे हैं। जी हां दोस्तों पहला चरण है कि हम व्यूज एज पब्लिक फीचर को वापस ला रहे हैं। और दूसरा कारण है कि हम सीधे प्रोफाइल पर उनकी एडिट पब्लिक डिटेल बटन जोड रहे हैं। फेस्बुक ने पिछले साल सितंबर में एक सुरक्षा खामी के कारण यह फीचर हटा दिया था। जिसकी सहायता से एक हैकर इस फीचर की सहायता से लगभग 5 करोर एकाउंट को टोकन चुरा लिया था। जोरी किएगे टोकन की सहायता से हैकर अकाउंट में जा सकते थे। इस खामी के कारण फेस्बुक को लगभग 9 करोर यूजर को उनके अकाउंट में लॉग बैक करना पड़ा था। जिससे वे यह सुनिशित कर सेके कि वे सुरक्षी थे। कमपनी ने कहा है कि हमने सुरक्षा की समिख्षा कर ली है और व्यू एज फीचर के नए वर्जन को लागू कर रहे हैं जो लोगों को यह दिखाएगा कि उनके प्रोफाइल उन लोगों को कैसे दिखती है जो फेस्बुक पर उनके फ्रेंड नहीं है। जी हाँ दोस्तो अगली बड़ी ख़बर है जम्मू कस्मिर से भारती वायू सिना के दू एयर वेस पर आतंग की हमले का खत्रा हाई अलर्ट पर सुरक्षा बना रहे हैं। जैसे मुहमद के आतंगे ठीकानों को नेसनाबूद कर दिया था। इसके बाद से पलटवार करते हुए पाकिस्तान ने अपने भारते सेन प्रतिष्ठानों को टार्गेट करके लड़ाकों विमान एप सोला भेज दिया था। उससे हमले से सेना ने मुतूर जवाब दे दि 13 माई को जैस के एरिया कमांडर मैसूर अहमद को उत्तरपरदेस के सामली इस्थित कई स्टेशन को बंब से उड़ाने की धमकी के पत्र मिले थे। इसके बाद सामली के अलट घुसित कर दिया गया था। इस्टेशन और आसपास के इलाकों को रेलवे पुलिस के साथ जा था जिससे जिहादियों की मौत का बदला लेने की बात कही गई थी। 13 माई को सामली समेत राजधानी दिल्ली और हरियारा में करीबन 11 एस्टेशनों को बंब से उड़ाने की धमकी मिली थी। इसके अलावा पत्र में यूपी, दिल्ली के मुख मंत्री और संग परमुक मौहन भागवत को मारने की भी धमकी मिली थी। आपको बता दे कि इस कारण से सामली में अलर्ट घोसित किया गया है। सुबह से ही जी आर्पी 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 एफ के अलावा जनपत की पुलिस संपर्क कर रही है। कर्फिव की टीम भी सहर और एस्टेशन पर लगतार घ कोडसे के संदर्व में दिये बयान अज्याद भारत का पहला चरम पंती एक हिंदू था पर बिवादित बयानों में गिरे मयकम नीदी मयम के संस्थापक कमल हासन ने एक और बिवाति बयान दे दिया है। जिहां दोस्तों उन्होंने अपने एक बयान के प्रक्रिया में कहा है कि फिल्मी दुनिया से राजनिती में उतरे हसन ने अपने विरुधियों के बस वैध आरोप लगाने ते हुए कहा है और पूछा है कि राजनिती में कदम रखने के बाद वह क्या समाज की बस एक ही खिलाफ आतंकवादी या हत्यारा सब्द का इस्तिमाल कर सकता हूं। पिनेता को अनुमती देने से इंकार कर दिया है। अब की बार तीन सो पार जियां दोसो प्रधानमत्री मोदी ने कहा है कि अब देश चाहता है कि घर में घुस करके आतंकियों को मारा जाए। उन्होंने कहा है कि मुझे खुसी है कि देश राष्टवाद की प्रेणा अंतियोदे के दर्शन और सुसासन के मंत्र को ले करके चल रही है। भाज़पा के प्रती अपना विश्वास दिखा रहा है। मोदी है बीजेपी है तब तक जंगल में रहने वालों के अधिकारों को उनकी जमीन को कोई हाथ नहीं लगा पाएगा प्रधानमत्री मोदी ने कहा है कि एक जूट चल रहा है कि सानों के खाते में जो पैसा जमा हो गया है वो चुनाव के बाद वापस ले लिया जाएगा ले लेकिन अब 150 दिन हो गए फिर भी कर्ज माफी नहीं हुई मोदी ने कहा कि ये लोग बिजली का बिल माफ कर रहे हैं लेकिन इन्होंने बिजली ही हाफ कर दी यहां मध्ध परदेश में धाई मुख मतरी है अब सर भी काम नहीं कर पा रहे हैं जी हां दोस्तों अगली बड़ अब व्यार्थियों ने राष्ट पती को संबोधित करते हुए डियेम के नाम एक पत्र लेकर के नियुक्ति पत्र मांग की साथ ही अगर नियुक्ति पत्र नहीं मिला तो एक्छा मृत्यों की मांग के सुविकार करें दर असल 2013 में पुलिस आरक्षी भरती हुई थी जिसमे आज इस अब व्यार्थियों के नियुक्ति पत्र नहीं मिला है इस कारण आज सैक्ड़ अव्यार्थि जिला अधिकारी का लियारे में इकठा हुए थे राष्ट पती को संबोधित एक पत्र डियेम के नाम लिखा जिसमें से 11786 अव्यार्थियों को नियुक्ति पत्र देन नहीं हो रहा है